राजाओ का वुत्तन्त दूसरा भाज अध्याय चार एलिशा के चार आश्चर्य कर्म भरुश वक्ताओं के जेलों की पत्नियों में से एक स्त्री ने एलिशा की दोहाई देकर कहा है तेरा दास मेरा पती मर गया और तू जानता है कि वह यहुआ का भैमानने वाला था और जिसका वह कर्णदार था वह आया है कि मेरे दोनों पुत्रों को अपने दास बनाने के लिए ले जाए एलिशा ने उससे पूछा मैं तेरे लिए क्या करूँ मुझसे कहा कि तेरे गर में क्या है उसने कहा तेरी दासी के घर में एक हांडी तेल को छोड़ और कुछ नहीं है उसने कहा तू बाहर जाकर अपनी सब पड़ो सिनों से खाली बरतन मांग ले और थोड़े बरतन ना लाना फिर तू अपने बेटो समेत अपने घर में जा और द्वार बंद करके उन सब बरतनों मे तेल उन्डेल देना और जो भर जाए उन्हें अलग रखना तब वहां उसके पास से चली गई और अपने बेटो समेत अपने घर जाकर द्वार बंद किया तब वे तो उसके पास बरतन लाते गए और वहां उन्डेल दी गई जब बरतन भर गए तब उसने अपने बेटो से कहा मेरे पास एक और भी लेया उसने उससे कहा और बरतन तो नहीं रहा तब तेल ठम गया तब उसने जाकर परमिश्वर के भक्त को यह बता दिया और उसने कहा जा तेल बेच कर पुरुन भर दे और जो रह जाए उससे तू अपने पुत्रों सहीत अपना निर्वाह करना फिर एक दिन की बाद है कि एलिशा सुनेम को गया जहां एक पुलिन स्तुरी थी और उसने उससे रोटी खाने के लिए बिंती करके विवश किया और जब जब वहां उधर से जाता तब तब वहां वहां रोटी खाने को उतरता था और उस्तुरी ने अपने बत्ति से कहा सुन यह तो बार-बार हमारे यहां से होकर जाया करता है, वहां मुझे परमिश्वर का कोई पवित्रभक्त जान पड़ता है, तो हम भीत पर एक छोटी उपरवठी ओठरी बनाएं और उसमें उसके लिए एक खाट, एक मेज, एक कुरसी और एक दिवट रखें, कि जब-जब वहां हम तब उसी में ठिका करें, एक दिन की बात है, कि वहां वहां जाकर उस उपरवठी ओठी में ठिका, और उसी में लेट कया, और उसने अपने सेवक गेहजी से कहा, उस शुनेमिन को बुला ले, उसके बुलाने से वहां उसके सामने खड़ी हुए, तब उसने गेहजी से कहा, इससे कहा कि तुने हमारे लिए ऐसी बड़ी चिंता की है तो तेरे लिए क्या किया जाए क्या तेरी चर्चा, राजा वा प्रधान से नापति से की जाए उसने उत्तर दिया मैं तो अपने ही लोगों में रहती हूँ फिर उसने कहा तो उसके लिए क्या किया जाए गेज ने उत्तर दिया निश्चित उसके कोई लड़का नहीं और उसका पती बूढा है उसने कहा उसको बुला ले और जब उसने उससे बुलवाया तब वह द्वार में खड़ी हुई तब उसने कहा वसंत्रुतु के दिन पूरे होने पर तु एक बेटा छाकी से लगाएगी स्त्री ने कहा है मेरे प्रभु है परमेश्वर के भक्त ऐसा नहीं अपनी दासी को धोखा न दे और स्त्री को गर्भर रहा और वसंत्रुतु का जो समय एलिशा ने उससे कहा था उसी समय जब दिन पूरे होए तब उसके पुत्र उत्पन्न हुआ और जब लड़का बड़ से कहा आह मेरा सिर आह मेरा सिर तब पिता ने अपने सेवक से कहा इसको इसकी माता के पास ले जा वहां उसे उठाकर उसकी माता के पास ले गया फिर वहां दो पहर तक उसके घुटनों पर बैठा रहा तब मर गया तब उसने चड़कर उसको परमेश्वर के भक्त की खाट पर लिटा दिया और निकल कर किवाड बन्न किया तब उतर गई और उसने अपने पती से पुकार कर कहा मेरे पास एक सेवक और एक गधी तुरंत भेज़ दे कि मैं परमिश्वर के भक्त के यहां जखपट हुआओं। उसने कहा आज तु उसके हां क्यो जाएगी आज न तो नए चान का और न विश्राम का दिन है उसने कहा कल्यान हो तब उस्थ्री ने गधी पर काठी बांद कर अपने सेवक से कहा हाग के चल और मेरे कहे बिना हागने में धिलाई न करना तो वह चलते चलते करमिश्वर के भक पुछने पर परवेश्वर के भक्त के निकट पहुँची. उसे दूर से देखकर परमिश्वर के भक्त ने अपने सेवग गेहजी से कहा बेख उधर तो वह शुनेमीन है्. अब उससे मिलने को डवडा जा और उससे पूछ कि तू कूशल से है. तेरा पती भी कूशल से है. औ और लड़का धी कुशल से हैं। पूछने पर स्त्री ने उत्तर दिया हां कुशल से हैं। वहाँ पहाड पर पर्मेश्वर के भक्त के पास पहुची और उसके पाव पकड़ने लगी। तब गेहजी उसके पास गया कि उसे धका देकर हटाया। परंतु पर्मेश्वर के भक्त ने कहा उसे छोड़ दे। उसका मन व्याकुल है। परंतु यहवा ने मुझको नहीं बताया। छिपा ही रखा है। तब वह कहने लगी कि क्या मैंने अपने प्रभू से पुत्र का वर मांगा था। क्या मैंने न कहा था। मुझे धोका न तब एलिशा ने गेहजी से कहा अपनी कमरबान और मेरी छड़ी हाथ में लेकर चला जा। मारग में यदि कोई तुझे मिले तो उसका कुशल न पूछना। और कोई तेरा कुशल पूछे तो उसको उत्तर न देना। और मेरी यह चड़ी उस लड़के के मुह पर धर देना तब लड़के की माने एलिशा से कहा यहवा के और तेरे जीवन की शपत मैं तुझे न छोड़ूंगी तो वह उठकर उसके पीछे पीछे चला। उससे पहले पहुचकर गेहजी ने चड़ी को उस लड़के के मुह पर रखा परन्तु कोई शब्द न सुन पड़ा और न उ एलिशा से मिलने को लवटाया और उसको बतला दिया कि लड़का नहीं जागा। जब एलिशा घर में आया तब क्या देखा कि लड़का मरा हुआ उसकी खाट पर पड़ा है। तब उसने अकेले भीतर जाकर किवार बंद किया और यहवा से प्रार्थना की। तब वह लड़के पर इस रीटी से लेट गया कि अपना मुह उसके मुह से और अपनी आखे उसकी आखों से और अपने हाथ उसके हाथों से मिला दिये। और वहां लड़के पर पसा गया। तब लड़के की देह गर्म होने लगी। और वहां उसे छोड़कर धर में इधर उधर तह लड़के ने साथ बार छीका और अपनी आखे खुली तब एलिशा ने गहजी को बुला कर कहा सुनेमिन को बुला ले जब उसके बुलाने से वहां उसके पास आई तब उसने कहा अपने बेटे को उठा ले वहाँ भीतर गई और उसके पाव पर गियर भूमी तक जुक कर दंडवत किया फिर अपने बेटे को उठा कर निकल गई तब एलिशा गिलगाल को लवट गया उस समय देश में अकाल था और भविश वक्ताओं के चेले उसके सामने बैठे बुए थे और उसने अपने सेवक से कहा हंडा चढ़ा कर भविश वक्ताओं के चेलों के लिए कुछ पका तब कोई मैदान में साथ तोड़ने गया और कोई जंगल्यता पाकर अपनी अंकवार भर इंद्रायन तोड़ ले आया और टुकुडे टुकुडे करके पकाने के लिए हंडे में डाल दिया वो उसको न पहिचानते थे तब उन्होंने उन मनुषों के खाने के लिए हंडे में से परोसा खाते समय वे चला कर बोल उठे हे परमेश्वर के भकत हंडे में मृत्यु है और वे उसमें से खा न सके तब एलिशा ने कहा अच्छा कुछ मैदा लियाओ तब उसने उसे हंडे में डालका कहा उन लोगों के खाने के लिए परोश दे फिर हंडे में कुछ हानी की वस्तू न रही और कोई मनुष्य बाल शालिशा से पहले उपचे हुए जव की विस रूटिया और अपनी बोरी में हरी वाले परमिशर क के भक्त के पास ले आया तो एलिशा ने कहा उन लोगों को खाने के लिए दे उसके रहनोई ने कहा क्या मैं सव मनुष्यों के सामने इतना ही रख दू उसने कहा लोगों को दे दे कि खाए क्योंकि यहवा यो कहता है उनके खाने के बाद कुछ बच पी जाएगा तब उसने उनके आगे धर दिया और यहवा के वच्चन के अनुसार उनके खाने के बाद कुछ बच भी गया